जब हम सभ्यता की सीढ़ी चढ़ रहे थे तब हमें रुपये पैसे या व्यापार का कोई ज्ञान नहीं था। आवश्यकता के अनुसार वस्तुओं की अदला बदली की जाती थी। असल में वस्तु विनिमय का इतिहास 6000 ईसा पूर्व का है। महासागरों के रास्ते विभिन्न शहरों में सामानों की अदला बदली की जाती थी। सिंधु घाटी की सभ्यता के शहरों लोथल, सुरकोटडा, कालीबंगा, डोलावीरा, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में खुदाई से प्राप्त ईंटों का साइज एक सा था। इससे अनुमान लगा कि उस समय लंबाई, चौड़ाई व वजन मापन का ज्ञान लोगों को था। इससे अनुमान लगाया कि मानक वजन और माप सिंधु घाटी सभ्यता द्वारा विकसित किए गए होंगे। केंद्रीकृत वजन और माप प्रणाली सिंधु घाटी सभ्यता में मौजूद थी। खुदाई में पाए गए मापन स्केल व वजन मापन यंत्र से इस अनुमान की पुष्टि हो जाती है। सिंधु सभ्यता के निवासियों ने लंबाई, द्रव्यमान और समय को मापने में उच्च स्तर की सटीकता विकसित कर ली थी। वे एक समान बाट और माप प्रणाली स्थापित करने वाले पहले लोगों में से थे। इस सभ्यता ने तांबे, कांस्य और चीनी मिट्टी के बने पेन बैलेंस का निर्माण किया। मोहनजोदड़ो दो छह शून्य शून्य एक नौ शून्य शून्य ईसा पूर्व में पेन बैलेंस का निर्माण क्वाड पिवट टाइप एक कांस्य बीम व दो पेन का उपयोग कर किया गया था। इसका उपयोग विलासिता की वस्तुओं को मापने के लिए किया जाता था, जबकि बड़े वजन का इस्तेमाल थोक वस्तुओं जैसे अनाज आदि को खरीदने के लिए किया जाता था। सिंधु घाटी सभ्यता में 1500 ईसा पूर्व से पहले तौल के लिए हाथी दांत से बने शासकों का इस्तेमाल किया जाता था। लोथल 2400 ईसा पूर्व में खुदाई से एक ऐसा स्केल प्राप्त हुआ जो लगभग एक बटा सोलह इंच या एक दशमलव छह मिलीमीटर के लिए अंशांकित है। सिंधु घाटी सभ्यता में जो गणितीय उपलब्धियां अर्जित की गईं उनमें 500 प्लम बॉब्स, बाइनरी और दशमलव अनुपात, स्केल और इंस्ट्रूमेंट्स इत्यादि थीं। ये जानकर कौन कह सकता है भारत विश्वगुरु नहीं था? क्या हमें इस पर गर्व नहीं होना चाहिए?